जो जैसा पाप करता है, जैसे गंदा हो जाए कपड़ा तो उसे आप लोग धोबी घाट भेज देते हैं, धोबी को देते हैं, धोबी कपड़े को लेकर के उसकी आरती तो नहीं उतारता होगा, मारता है, पीटता है, तब कहीं कपड़े के दाग ठीक होते हैं।
जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय सिया राम। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से vastutips में। आज हम जानेंगे दोस्त कि अगर हम ज्यादा पैसा कमाना चाहते हैं और हम नहीं कमा पा रहे हैं और कैसे कमाए ज्यादा पैसे और कैसे बने करोड़पति। सबसे पहले तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए अगर बनना है करोड़पति। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से vastutips में। आज हम जानेंगे दोस्त कि अगर हम ज्यादा पैसा कमाना चाहते हैं और हम नहीं कमा पा रहे हैं और कैसे कमाए ज्यादा पैसे और कैसे बने करोड़पति। सबसे पहले तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए अगर बनना है करोड़पति। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन यह बात बिल्कुल सच है। वास्तुशास्त्र में कुछ ऐसे उपाय और नियम बताए गए हैं जिन्हें करने के बाद आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में हर एक चीज का भी महत्व होता है। शास्त्रों के अनुसार घर के प्रवेश द्वार का काफी अधिक महत्व माना गया है। कहा जाता है कि घर के मुख्य द्वार से ही सभी देवी देवता, मनुष्य सकारात्मक ऊर्जाओं के साथ नकारात्मक ऊर्जाएं प्रवेश करती हैं। ऐसी मान्यता है कि अगर वास्तु के हिसाब से घर का मुख्य दरवाजा सही से होता है तो आपके लिए बहुत ही फलदायक होता है। शास्त्रों के अनुसार घर के मुख्य द्वार से ही धन का प्रवेश यानी माता लक्ष्मी का वास होता है। अपने घर में माता लक्ष्मी को बुलाने के लिए कुछ कार्य करने पड़ते हैं, तभी आप करोड़पति बन सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि घर के मुख्य द्वार पर ऐसा क्या करें जिससे घर में मां लक्ष्मी का वास हो जाए। वास्तुशास्त्र के अनुसार जब आप प्रातःकाल उठने के बाद दरवाजा खोलते हैं तो सबसे पहले दरवाजे पर गंगा जल का छींटा जरूर मारें। ऐसा करने से मुख्य द्वार पवित्र हो जाता है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। ऐसी मान्यता है कि सुबह सुबह मुख्य द्वार पर गंगा जल का छिड़काव करने से घर में सकारात्मक ऊर्जाओं का संचार होने लगता है। इसके साथ ही घर में मां लक्ष्मी का आगमन होने लगता है। ऐसी मान्यता है कि अगर मुख्य दरवाजे को पीला, लाल, मेहरून कलर से पेंट करवाएं या फिर डार्क कलर करवा सकते हैं। अगर ऐसा संभव नहीं है तो आप दरवाजे पर डिजाइन बना सकते हैं। ऐसा करना दरवाजे के लिए शुभ होता है। और जानते हैं कि घर में पैसे कौन सी जगह रखने चाहिए। घर में इस जगह रखें पैसे, दिन दोगुनी रात चौगुनी होगी वृद्धि। vastutips शास्त्र के हिसाब से घर में कैसी जगह पैसे, ज्वेलरी या कीमती चीज रखनी चाहिए, इस बारे में विस्तार से बताएंगे।
आज हम जानेंगे धन धान्य की बढ़ोतरी और सुख समृद्धि के लिए कुछ vastutips. वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में मौजूद हर एक चीज का सकारात्मक या फिर नकारात्मक प्रभाव जीवन पर जरूर पड़ता है। घर में मौजूद हर एक चीज का असर व्यक्ति की तरक्की, स्वास्थ्य आदि पर पड़ता है। इसलिए जरूरी है कि हर एक चीज को वास्तु के हिसाब से सही जगह पर रखें, जिससे घर में मां लक्ष्मी का आशीर्वाद हमेशा बना रहे। ऐसे ही वास्तुशास्त्र के हिसाब से घर में किसी जगह पैसे, ज्वेलरी या कीमती चीज रखनी चाहिए, इस बारे में विस्तार से बताया गया है। जानिए धन धान्य की बढ़ोतरी के लिए कुछ vastutips. तिजोरी रखने के वास्तु नियम उत्तर दिशा में रखें। तिजोरी उत्तर दिशा को धन के देवता भगवान कुबेर की दिशा मानी जाती है। वास्तु के अनुसार जिस कैश बॉक्स, तिजोरी या अलमारी में आप अपना कीमती सामान रखते हैं, उसे हमेशा उत्तर दिशा में रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस दिशा में रखने से सौभाग्य आता है और दोगुना धन की वृद्धि होती है। दक्षिण दिशा की ओर न खुले तिजोरी का दरवाजा उत्तर दिशा की ओर तिजोरी रखते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि उसका दरवाजा कभी भी दक्षिण की ओर नहीं होना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि धन की देवी लक्ष्मी दक्षिण से यात्रा करती हैं और उत्तर में बस जाती हैं, इसलिए इस दिशा में दरवाजा रखने से पैसा कभी नहीं रुकता है। उत्तर नहीं तो इस दिशा में रखें तिजोरी। अगर आप किसी कारणवश उत्तर दिशा की ओर तिजोरी नहीं रख सकते हैं तो पूर्व दिशा की ओर रख लें। इस दिशा में दुकान की तिजोरी रखना शुभ माना जाता है। यदि कैशियर दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर मुंह करके बैठता है तो तिजोरी को उसके बाएं हाथ की ओर रखना चाहिए और यदि उसका मुख पूर्व की ओर है तो उसे दाईं ओर रखना चाहिए। इन दिशाओं में न रखें तिजोरी। वास्तुशास्त्र के अनुसार तिजोरी या अलमारी को किसी भी कोने में रखने से बचें। खासकर उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व या दक्षिण पश्चिम कोने में नहीं रखना चाहिए। दक्षिण दिशा की ओर भी तिजोरी नहीं रखनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि यह दुर्भाग्य लाता है और धन तेजी से व्यय हो जाता है। कमेंट में जरूर लिखना जय श्री कृष्णा।